तो आज एक डिफरेंट रिव्यू आउट्डोर रिव्यू हिंदी बुक्स का तो मैं कुछ हिंदी बुक्स पढ़ रहा हूं ये वेकेशन पे मन्ना भाय दस बीस ये है मालती जोशी जी की बुक काफी अच्छी एंथोलोजी और शॉर्ट स्टोरीज है इसमें फिर ये एक बुक है कुछ फ्लाई ड्रीम्स की बुक्स है ये है और्किट विला बाई संजना अनन्द I think it deals with some horror and haunted places फिर ये एक और anthology बुक है शॉर्ट स्टोरीज की किस्तों की रेल काफी light स्टोरीज और काफी अच्छी यसी classic हिंदी बुक्स होती है फिर ये एक और फ्लाई ड्रीम्स की बुक्स ये है मनमोहन भाटिया जी की अद्रिश्यम देशत की इमारत तो इसमें कुछ पैलेस और बुतहा महल और वैसे elements हैं और फाइनली आते हैं जो आज की बुक का मैं रिव्यू करने वाला हूँ ताश्री तो ताश्री इस बाइ सुमित मैनारिया इस इस काल डोंट लिप लूक इंट अर आइस ताश्री का मैंने बहुत नाम सुना था इस कॉइट आ पॉपिलर बुक और यह इसमें जो मेन कॉंसेप्ट है वो है तत्वम असी इसमें शास्त्र उपनिशद महभारत रामायन यह सारे कॉंसेप्स लेके भी आगे काफी बिल्ड करा गया है रुद्रा योगा सिद्धी यो तो इसमें जैसे की आप देख सकते हैं एक मेन क्यरक्टर है ताश्री का और किस तरह से वो अपने चैलेंजर से जूजती है तो मैं आपको इसकी एक भू मिका बता देता हूँ यह आभार है और यह प्रस्तावना है तो प्रस्तावना में सुमिच जी पता रहा है कि कैसे most of the books that we read उसमें male character जो male protagonist है उसका ही काफी सब कुछ दारोमदार होता है बट इसमें the focus is completely shifted 360 degree तो इसमें बताया गया है कि ताशी कैसे एक आत्मनिर्बर लड़की की कहानी है जिसे किसी की साहता नहीं चाहिए तो एक strong female lead है इसमें and she deals with lots of problems but इस book में एक story का main thread लिया गया है and उसके through the writer has explored things like रहस्ते, रोमांच, प्रेम, आध्यात, मुविक्षवास, चहल और अभिलाशा तो मैं आपको story के बारे में जादा नहीं बताते हुए concepts का बता हूँ तो इसमें you will get to see lot of spiritual elements you will get lot of references जो हमारे ancient texts होते है इसमें Sumit ji ने कुछ-कुछ text और श्लोक भी लिखे हैं और वो story के ही साथ बहुत अच्छ अच्छ फ्लोक करते हैं इसमें story कुछ strong characters पे बेस्ट है female characters और किस तरह उनका relationship होता है एक cult के बारे मैं बारे मैं बोलू तो एक cult भी इसमें आता है और किस तरह Tashri handles all these things, story में काफी twists and turns है तो मैं जादा नहीं बता सकता but if you love some thriller elements, if you love supernatural stories तो आपको Tashri बहुत अच्छ लगेगी और यह काफी popular book है तो I highly recommend it और मैं जादा Hindi books पढ़ता नहीं पर मैंने भी यह Tashri book को पूरा पढ़ा शुरू से एंड तक और काफी even till you turn the last page you will be very gripped with the whole story तो I highly recommend Tashri it's a really good book और इसकी प्रतिलीपी में comics भी आती है तो यह comics के बारे मैं आपको बता हूँ तो यह प्रतिलीपी app में Tashri की comics भी अवेलेबल है तो यह digital में है और इसकी अभी जो first part है वो comics भी आई है print में तो वो आप पढ़ सकते हैं अभी के लिए मैं बताना नहीं चाहूंगा कि comics how does it compare to the book but मुझे book काफी अच्छी लगी for people who love reading old school books I think Tashri will hold your attention very well तो that's about it a short review of Tashri, don't look into our eyes this is by Sumit Minariya and this is available through Pratilipi and all the major publishers and all the major booksellers online so thank you for watching and this was my short outdoor review hope you like this different kind of a review and hope to cover more Hindi books from now on thank you for watching panel days